वंदे मातरम साथियों। Assistant Professor संस्कृत शिक्षा विभाग संस, कॉलेज संस्कृत शिक्षा जो है इसमें Assistant Professor की भर्ती आज 200 पद निकाले गए हैं राजस्थान में, आज 12 जनवरी 2024 को। और ये उन अभ्यर्थियों के लिए एक सुनहरा मौका है जो अभी Assistant Professor की तैयारी कर रहे हैं। उन्हें वही सेम सिलेबस डिटो पढ़ना पड़ेगा। आगे पेपर जब भी होंगे तो इस के बारे में पूरी डिटेल में हम जानते हैं कि किस किस सब्जेक्ट में कितनी सीटें आई हैं और इसके आवेदन कब होने हैं और इसकी परीक्षा तो बताया है कि यथा समय इसको सूचित कर दिया जाएगा। तो इसके बारे में पूरी जानकारी अपने लेते हैं और लास्ट में अभी कोई भी आपके क्वेश्चंस होंगे उन पे मैं बात करूंगा, चर्चा करूंगा। एक ये अच्छी तरह से ध्यान रख लेना है साथियों कि ये संस्कृत कॉलेज शिक्षा की भर्ती है। संस्कृत शिक्षा जो कॉलेज एजुकेशन है, संस्कृत विभाग का कॉलेज एजुकेशन, इस कॉलेज एजुकेशन की जो कॉलेज है वहां ये लगेंगे, बाकी सेम डिटो वही रहेगा जो Assistant Professor में है। हाँ, सब्जेक्ट भी इसमें क्या है, सब्जेक्ट भी काफी निकाले गए हैं। पहले मैं अपने विज्ञप्ति को देखते हैं और एक एक करके इस पे बात करते हैं। विज्ञप्ति को देखते हैं और इसमें डिटेल्स है वो हम जानते हैं कि हमारी ये विज्ञप्ति में क्या दिया गया है, क्या कुछ है, किस सब्जेक्ट की कितनी सीटें हैं, सभी पर हम बात करेंगे। 200 टोटल सीटें हैं साथियों और बहुत अच्छा चांस है हमारे उन साथियों के लिए जो क्या कर रहे हैं, जो अभी तैयारी कर रहे हैं। देखिए ये क्या है, संस्कृत शिक्षा महाविद्यालय शाखा है राजस्थान की, इसने ये जारी किया है सहायक आचार्य Assistant Professor 12 जनवरी को। अभी क्या है, 12 जनवरी है, 12 जनवरी को जारी किया गया है। मैं यहाँ पदों पर मेन आपको सब्जेक्ट और पदों वाला पार्ट बड़ा करके दिखाऊंगा कि यहाँ कितनी कितनी सीटें पदों पर आई है ताकि आपको दिख पाए सभी साथियों को। अब देखिए इसमें जो हिंदी विषय है, सब्जेक्ट सिलेबस सेम रहेगा साथियों, ये ध्यान रखना है। हिंदी की टोटल सैंतीस सीटें आई है, 37, और 37 बहुत ज्यादा सीटें मानी जाती है मित्रों, ये अपने को ध्यान रखना है। इंग्लिश है, इस इंग्लिश की जो टोटल सीटें हैं वो 27 है, ये भी काफी ज्यादा सीटें हैं क्योंकि संस्कृत शिक्षा विभाग को हम देखें तो ये क्या है कि छोटा विभाग होता है। आगे अन्य देखिए हिंदी और इंग्लिश की ज्यादा सीटें हैं। पॉलिटिकल साइंस है, इसकी 5 सीटें हैं। History है, History की 3 सीटें हैं।
History की तीन सीटें हैं। अभी मैं डिटेल में बात करूंगा। एक और ध्यान रखना है कि जहां सीटें कम होती है वहां क्या होता है, वहां कंपटीशन बहुत कम हो जाता है, क्योंकि लोग इसकी ओर ध्यान नहीं देते। हम क्योंकि संस्कृत शिक्षा विभाग का है, इसके लिए संस्कृत सब्जेक्ट की जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए तो ये क्या है, सोने पे सुहागा है, एक तरीके से बहुत अच्छा है। तो यहाँ क्या है, सामान्य संस्कृत इसकी कितनी 38 सीट है सामान्य संस्कृत की। इसके बाद में साहित्य है, इसकी 41 है, संस्कृत की बात हो रही है साहित्य की। व्याकरण है, इसकी 36 है, यानी संस्कृत वालों के लिए तो बड़े बेड़ा पार है। और धर्मशास्त्र है, इसकी तीन है, ये अपने को ध्यान रख लेने हैं साथियों। अब यहाँ आगे अपने देखिए तो ज्योतिष गणित है, इसकी दो है, यजुर्वेद है, इसकी दो है, ज्योतिष फलित है, इसकी एक है, ऋग्वेद की एक है, समय दर्शन की एक है, भाषा विज्ञान की दो है, योगा विज्ञान की एक है। ये टोटल सीटें हैं। यानी कुल मिला के हम कहें कि इसमें संस्कृत के अलावा History, पॉलिटिकल साइंस, हिंदी और इंग्लिश सब्जेक्ट्स की सीटें हैं। और जो हमारे साथी हैं इंग्लिश से तैयारी कर रहे थे, हिंदी से कर रहे थे, History से कर रहे हैं, पॉलिटिकल साइंस से कर रहे हैं और संस्कृत से कर रहे हैं, उन सभी के लिए एक अपॉर्चुनिटी और आ गई है, एक अपॉर्चुनिटी और आ गई है, ये अपने को ध्यान रखना है। अब देखिए इसके आवेदन है, वो आवेदन कब तक होने हैं उनके हम बात करेंगे। आवेदन की उसमें कब तक होने हैं, कैसे होने हैं, इसकी बात करें अपने। अब इसमें देखिए ये क्वालिफिकेशन दी हुई है, क्वालिफिकेशन सेम ही है, क्या है, सेम ही क्वालिफिकेशन है। अपने को ये ध्यान रखना है कि इसमें मास्टर डिग्री विद 55% और इसमें कैटेगरीज है, इन कैटेगरीज को छूट रहती है पाँच परसेंट की, ये अपने को ध्यान रखना है साथियों, ठीक है। अब इसके बाद में अपने आगे आवेदन की डेट है वो देख लेते हैं। परीक्षा तो क्या है, परीक्षा के बारे में तो सीधा लिखा, शैक्षणिक योग्यता सेम, सारा कुछ सेम है कि शैक्षणिक योग्यता है अंतिम वर्ष में सम्मिलित हुआ हो किंतु आयोग द्वारा साक्षात्कार से पहले शैक्षणिक अर्हता है वो उसको प्राप्त कर लेनी चाहिए। और कहे कि आयु सीमा एक जनवरी 2025 को न्यूनतम 21 साल का हो और अधिकतम 40 वर्ष का, और अधिकतम 40 का है। इसमें कैटेगरी अनुसार छूट रहती है, जो तीन साल पांच साल अलग अलग छूट रहती है, दस साल है ना, वो छूट मिलेगी, पर न्यूनतम में कोई छूट नहीं होती। यानी एक जनवरी 2025 को व्यक्ति कितना होना चाहिए, कितना होना चाहिए, न्यूनतम वो 21 वर्ष का होना ही चाहिए, ये अपने को ध्यान रख लेना है साथियों। अब ये छूट वाला पोर्शन आ गया। इसके बाद में अपने आवेदन की, ये देखिए परीक्षा के बारे में इसमें लिखा हुआ है, कि परीक्षा स्थान और तिथि के संबंध में यथा समय सूचित कर दिया जाएगा और लिखित परीक्षा का आयोजन होगा। मेन चीज आवेदन की दिनांक अभी फिलहाल ध्यान रखनी है कि 22 जनवरी 2024 से 21 फरवरी 2024 तक इसके लिए आवेदन किए जा रहे हैं। 22 जनवरी 2024 से 21 फरवरी 2024 तक इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। बाकी सारी चीजें सेम है जो हमारे क्या है, हमारे जो उसमें हमारा क्या है कि जो Rpsc ने जारी किया था कॉलेज शिक्षा का, उसमें जो स-, अब मैं जो चीजें चाहिए वो सारी की सारी चीजें चाहिए। एक साथ ही क्या कह रहे हैं कि सर मैं एसटी कैटेगरी से आता हूं, मैं फिलहाल एपी 2000 तैयारी कर रहा हूं, मेरा मास्टर में 40.89% है, सामान्य शिक्षा में योग्य हूं, लेकिन इस वैकेंसी में 55% मांगी है, क्या एसटी एससी को 5% की छूट मिलेगी? अब देखिए निश्चित तौर पे Rpsc ने पहले विज्ञापन जारी किया, वहां छूट है तो यहाँ मिलनी चाहिए। बाकी इसका डिटेल स्टडी करके और मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा। बाकी क्या है कि Rpsc ने पहले वैकेंसी जारी Rpsc की है, ये भी Rpsc की है और पहले वाली भी Rpsc की है, तो आपको छूट मिलनी चाहिए और निश्चित तौर पे मिलेगी, ये अपने को ध्यान रखना है। ठीक है साथियों, एक साथी कह रहे हैं सर स्कूल व्याख्याता की कब? बहुत जल्दी स्कूल व्याख्याता, ग्रेड सेकंड, रीट, ये सभी परीक्षाएं हैं, बहुत जल्दी इनके लिए विज्ञप्तियां जारी होने वाली हैं। आप सभी जो साथी लोग हैं वो तैयारी में अच्छे से जुटे रहे और अच्छी तरह से तैयारी करें। आज तो केवल और केवल इसके बारे में बताना था कि नई विज्ञप्ति जारी हो गई है, कौन-कौन से सब्जेक्ट की हुई है और सिलेबस तो सेम डिटो रहेगा। और आवेदन की तिथि है ये अपने को ध्यान रखना है, 22 जनवरी से 21 फरवरी है, तो इसको अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा और टाइम से भर लीजिएगा। क्या करना है, टाइम से भर लीजिएगा, ये अपने को ध्यान रखना है, इस पे हमें गौर करना है साथियों। ठीक है मित्रों, और अभी क्या है कि आज के लाइव सेशन में हम इतनी ही बातचीत करेंगे, कोई आपके क्वेश्चन है तो बता दीजिए। हाँ जी, पीएचडी भी चाहिए क्या सर इसमें? पीएचडी अगर है तो ठीक है, नेट नहीं करनी पड़ेगी, अगर नेट है तो पीएचडी की आवश्यकता नहीं है। दोनों में से कोई हो, नेट, सेट या पीएचडी कोई भी हो, तीनों में से वो होगा, वो एलिजिबल होगा, नेट हो या सेट हो या पीएचडी हो। और आज की तारीख में भी अगर आप पीजी फाइनल ईयर में हैं, नेट सेट, नेट है, नेट सेट है, नेट पीएचडी है, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जब इसका इंटरव्यू होगा तब तक नेट या सेट में से तो एक तो आप कर ही लोगे, क्योंकि नेट हर एक छह माह में बाद में आयोजित होती है और सेट भी पिछले साल मार्च में आयोजित हुई थी, अब आगे भी आयोजित हो जाएगी, ऐसी संभावना है 2024 में। तो ये क्या है कि आयोजित होनी है तो नेट और सेट तो आपकी हो जाएगी, यानी एलिजिबल आप हो जाओगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। हाँ जी, और क्या कह रहे हैं, संस्कृत विभाग की वैकेंसी में History के लिए गर्ल्स की सीट नहीं है तो भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि गर्ल्स के ज-, देखिए अप्लाई बिल्कुल निश्चित तौर पे कर सकते हैं, क्योंकि आपके लिए जो जनरल है सामान्य, वहां तो जा ही सकते हैं आप, गर्ल्स के लिए अलग से नहीं है, सामान्य में जा सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, तो आप कर सकते हैं। हाँ जी, सभी के लिए संस्कृत अनिवार्य नहीं, बिल्कुल। जो अब History का है तो उसके लिए तो History अनिवार्य है, पॉलिटिकल है पॉलिटिकल अनिवार्य है, इंग्लिश है उसके लिए इंग्लिश है, और हिंदी है उसके लिए हिंदी, बाकी संस्कृत वाली सीटें हैं उनके लिए संस्कृत है। तो सभी के लिए संस्कृत अनिवार्य नहीं है, ये अपने को ध्यान रखना है। और साथी लोग क्या कह रहे हैं? हाँ जी, राजस्थान से थर्ड ग्रेड एम्प्लॉय हूँ, इस डिपार्टमेंट में आने के बाद वाली सर्विस काउंट होती है या नहीं? सर्विस तो देखिए काउंट है आपकी, सर्विस बुक है वो एक ही रहेगी, सर्विस बुक आपकी एक ही रहेगी। और आगे क्या है कि वही चलनी है, चाहे आप कहीं भी चले जाओ। जैसे ग्रेड थर्ड में मैं भी था पहले, फिर ग्रेड सेकंड में था, ग्रेड फर्स्ट में था, अभी Assistant Professor हूँ, तो मेरी जो सर्विस बुक है वो तो एक ही है, जो ग्रेड थर्ड से चल रही है वही सर्विस बुक है, कंटिन्यू आगे चलती है। हाँ जी, और बताएं, जीके का एग्जाम इसमें भी है? बिल्कुल जीके का एग्जाम इसमें भी होगा जी, इसमें सेम डिटो होंगे, जैसे पचास अंक का जीके और डेढ़ सौ अंक का सब्जेक्ट वो सेम ही होने हैं, तीन पेपर होने हैं, इसमें भी होगा और पहले भी हमारा हुआ है, है ना। जो Assistant Professor अभी रनिंग है, अब रनिंग मेरा ये सुझाव आप साथियों के लिए रहेगा कि जो रनिंग वाले साथी हैं वो अभी सब्जेक्ट पे अच्छी तरह से पकड़ बना के रखें, क्योंकि आपका जो सब्जेक्ट का पेपर होने के बाद Rajasthan gk एक बार आपने पढ़ रखा है, बाद में और पढ़ लीजिएगा जैसे इसकी एग्जाम डेट आएगी, ठीक है। और तो कह के अपने बात लगभग कर ली है। मेन चीज यही है कि विज्ञप्ति आ गई है, इसकी सूचना कौन कौन से सब्जेक्ट है ये मेरे को बताना था, और आप अप्लाई कीजिए। आज इतना ही साथियों, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।